Hello friends, welcome to study stage. तो आज के इस वीडियो में हम लोग प्रतिशत निकालना सीखेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से, और लास्ट में आपको एक क्वेश्चन भी दिया जाएगा, उस क्वेश्चन को सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में उसका आंसर देना है। तो हमारे सामने क्वेश्चन है सत्तर रुपए का छह प्रतिशत कितना होगा। ठीक, यहाँ पे हमें सत्तर रुपए का छह प्रतिशत निकालना है। फिर अगला क्वेश्चन क्या है, अंठावन रुपए का बीस प्रतिशत कितना होगा। फिर हमारा यहाँ पे अगला क्वेश्चन है तैंतीस रुपए का सात प्रतिशत कितना होगा। ये तीनों क्वेश्चन जो है आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिए और अच्छे तरीके से समझिए। ये लास्ट वाला क्वेश्चन और भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को बनाने से पहले प्रतिशत का अर्थ समझेंगे, प्रतिशत का गणितीय प्रतीक क्या होता है, प्रतिशत को समझेंगे कि प्रतिशत आखिरकार होता क्या है। ठीक, तो यहाँ पे समझते हैं उसको। सबसे पहले यहाँ पे बोला जा रहा है प्रतिशत का अर्थ होता क्या है, तो प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सौ, प्रति एक सौ में या फिर प्रति सैकड़ा होता है। ठीक, प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सैकड़ा, यानी एक बटे एक सौ होगा। ठीक, ये एक बटे एक सौ कहने का मतलब क्या है, यानी एक सौ में एक सौ में एक, ये जो है एक सौ में एक, ये सौ अपने आप में प्रतिशत और एक भी जो है पूरा पूरा अपने आप में एक प्रतिशत है। तो ये हमारा प्रतिशत का अर्थ होता है प्रति सैकड़ा या प्रति एक सौ में। ठीक, और प्रतिशत का गणितीय प्रतीक क्या होता है, तो प्रतिशत का गणितीय प्रतीक होता है ये। इस टाइप का अगर आपको कहीं भी चिन्ह या फिर साइन देखने को मिले तो इसका मतलब क्या होता है हमारा, तो प्रतिशत होता है। ये आपको अच्छे तरीके से समझते चलना है। तो यहाँ पे हम एक उदाहरण से इस प्रतिशत को समझते हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि आपके गणित में यानी मैथ में जो है आपके सौ में से सौ में से अगर अड़तालीस नंबर आपको मिला है, अड़तालीस नंबर अगर आपको मिला है एक सौ में, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये अड़तालीस क्या हो जाएगा, यानी अड़तालीस प्रतिशत हो जाएगा। आपको जो है उस मैथ में कितना प्रतिशत नंबर मिला है, तो अड़तालीस प्रतिशत नंबर मिला है। अगर प्रतिशत में हम इसको देखेंगे तो सौ में से, क्योंकि यहाँ पे एक सौ जो है अपने आप में क्या है, तो एक प्रतिशत है, प्रति एक सौ में है, तो सौ में से अड़तालीस नंबर मिला है, इसका मतलब क्या है, आपका जो है यहाँ पे अड़तालीस प्रतिशत आपको जो है उस मैथ में प्राप्त हुए हैं। ये तो आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अब यहाँ पे बारी आती है क्वेश्चन को समझने की। बहुत ही सिंपल तरीके से हम यहाँ पे इस क्वेश्चन को समझते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, सत्तर रुपए का छह प्रतिशत कितना होगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ये बोला जा रहा है सत्तर रुपए दिया हुआ है, तो चलिए यहाँ पे हम लिखेंगे सत्तर। ठीक, और यहाँ पे देखिए गणितीय अगर सिंप्लीफिकेशन में का का यूज हो रहा है, अगर आप सरलीकरण कोई भी क्वेश्चन को सरलीकरण कर रहे हैं उसमें का का यूज हो रहा है, उसका मतलब क्या, का का मतलब होता है गुना, जैसे इंग्लिश में इसे हम ऑफ बोलते हैं। तो का जब भी रहे तो इसका इसके जगह पे हम क्या देंगे, तो गुना का चिन्ह देंगे, गुना का साइन देंगे। उसके बाद आगे क्या है, छह प्रतिशत, तो छह लिखेंगे। और यहाँ पे क्या है, प्रतिशत, तो प्रतिशत का मतलब मैंने आपको क्या बताया है, एक बटे सौ, तो यहाँ पे सौ जो है प्रतिशत जैसे ही नीचे हटाएंगे यहाँ से तो हम नीचे आ जाएगा हमारा एक सौ।
ठीक, ये होता है हमारा प्रतिशत का रूप। इसे अब हम सॉल्व कर देंगे। एक जीरो ऊपर है और एक जीरो नीचे है तो ये आपस में कट जाएगा। ये जो है छः जो कटने वाला होगा काटेंगे। ये तीन दूना छः, छः कटेगा दो, तीन से दो बार में, और ये दस कटेगा पाँच दूना दस दो बार में। अब इसको गुना कीजिए आप, सात तिरी इक्कीस ऊपर में, अब बटे में क्या है पाँच, इक्कीस में पाँच से भाग देंगे तो पाँच चौके बीस, और यहाँ पे बच गया एक, फिर यहाँ पे दशमलव देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो, और तो दस हो गया, तो पाँच दूना दस दो बार में कट जाएगा। यानी फाइनली जो है हमारा यहाँ पे निकल के आया 4.2। इसके दो के आगे कुछ भी नहीं तो हम जीरो दे सकते हैं, हम बिल्कुल दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमें रुपया में निकालना था कि सत्तर रुपये का छह प्रतिशत कितना होगा, तो कितना हो जाएगा हमारा चार रुपया बीस पैसा हो जाएगा सत्तर रुपये का छह प्रतिशत। तो I hope ये आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे इसे हम सॉल्व कर रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन को समझते हैं जिससे कि और भी अच्छे तरीके से आपको समझ में आए। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, अंठावन रुपये का बीस प्रतिशत कितना होगा। तो अंठावन यहाँ पे दिया गया तो अंठावन लिखेंगे, और यहाँ पे सरलीकरण कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे क्या है का, तो का का मतलब क्या होता है आपको पता है, गुना का रूप होता है यहाँ पे, तो गुना बीस है तो बीस, और प्रतिशत का साइन का मतलब क्या होता है एक बटे सौ, यानी प्रतिशत हम यहाँ से हटाएंगे तो नीचे दे देंगे एक सौ। यहाँ पे हम एक नहीं लिखेंगे क्योंकि एक में बीस से गुना करेंगे तो बीस ही होगा, सिंपल सा है। तो यहाँ पे आप इसको सॉल्व कीजिए, तो एक जीरो ऊपर है और एक जीरो नीचे है तो आपस में ये कट जाएगा, और यहाँ पे दो बटे दस है तो ये भी कटने वाला तो काट देंगे, दो पचे दस, पांच बार में कट रहा है, हमारा ऊपर में बचा फिफ्टी एट, अंठावन बटे में यहाँ पे पांच है तो पांच। इसे अब आप सॉल्व कीजिए, तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो कितनी बार में ये कटेगा, ग्यारह पचे पचपन, ग्यारह बार में ये कटा, और यहाँ पे पचपन और अंठावन है तो तीन बच गया, ठीक, तो तीन बचा, और यहाँ पे दशमलव देंगे तो यहाँ पे तीन के आगे एक जीरो आ जाएगा तो तीस हो गया, तो पाँच से तीस कटेगा, पाँच छह तीस, छह बार में कटेगा, यानी फाइनली जो है ग्यारह दशमलव छह बार में कटा। और यहाँ पे बोला जा रहा है अंठावन रुपए का, रुपए में हमें निकालना था अंठावन रुपए का बीस प्रतिशत, तो यहाँ पे हमारा निकल के आया ग्यारह रुपया साठ पैसा, ठीक, ग्यारह रुपया साठ पैसा अंठावन रुपये का बीस प्रतिशत होगा। तो ये भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया कि कैसे कैसे यहाँ पे हम प्रतिशत निकाल रहे हैं। अगला यहाँ पे इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको समझिए। यहाँ पे क्या है, तैंतीस रुपये का सात प्रतिशत है। इसमें तो एक जीरो था तो एक जीरो हम काट दे रहे थे, लेकिन इसमें तो ऐसा कुछ है नहीं जीरो, तो देखिए तभी भी सिंपल ही है, तैंतीस रुपये का तो तैंतीस है तो तैंतीस का का मतलब पता हो गया आपको, गुना होता है, और सात प्रतिशत यहाँ पे बोला जा रहा है तो सात, और प्रतिशत हम कहाँ देते हैं तो नीचे देते हैं, भगे के रूप में एक सौ देते हैं। तो चलिए उसको हटाएंगे तो यहाँ पे भगे के रूप में एक सौ दे दीजिए। अब इसको सॉल्व कीजिए, तो यहाँ पे तो कोई जीरो ऊपर है नहीं, हम काट पेट करें तो क्या करेंगे, ऊपर में ऊपर नंबर से हम गुना करेंगे तो सात तेरी इक्कीस का एक हासिल दो, सात तेरी इक्कीस और हासिल था एक दो, तो यहाँ पे हो जाएगा इक्कीस और दो तेईस, बटे में एक सौ है तो एक सौ। यहाँ पे इसको आप सॉल्व कीजिए। देखिए इसमें हमें भाग करने का मतलब ऐसा जो नॉर्मली भाग करते हैं वैसा नहीं करना। यहाँ पे देखिए ऊपर में तीन अंक है, नीचे में भी तीन अंक है, तो नीचे यहाँ पे सौ से भाग करना है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऊपर में पीछे से दो यहाँ पे नंबर छोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे दो जीरो है तो पीछे से ऊपर में दो जीरो छोड़ेंगे और दशमलव बैठा देंगे, क्योंकि नीचे में क्या है दो जीरो है, तो यहाँ पे हमारा जो आंसर आ जाएगा दो दशमलव तीन एक। अगर यहाँ पे देखिए जैसे कि टू फाइव थ्री रहता और हमें दस से भाग करना रहता तो एक जीरो है तो पीछे से हम क्या करते, एक अंक छोड़ के यहाँ पे दशमलव बैठा देते तो पच्चीस दशमलव तीन यहाँ पे इसका फाइनल आंसर हो जाता। तो वैसे ही है, यहाँ पे दो जीरो है तो पीछे से दो अंक छोड़ेंगे दशमलव बैठा देंगे तो दो दशमलव और थ्री वन यानी तैंतीस रुपये का सात प्रतिशत कितना होगा, दो रुपया इकतीस पैसा होगा यहाँ पे हमारा ये सात प्रतिशत। तो I hope ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पे हम दे रहे हैं, उस क्वेश्चन को सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में उसका आंसर आपको देना है। तो यहाँ पे आपके लिए मैंने क्वेश्चन दिया है 92 रुपये यानी बिरानवे रुपये का 12 प्रतिशत कितना होगा। तो 92 रुपये का 12 प्रतिशत कितना होगा ये फटाफट से आपको कमेंट बॉक्स में इसको जो है सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आया, कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.